बाजपस आंसवत प्रवीन खंडेलवार ने हर्याना में हार के बाद कॉंग्रेस द्वारा EVM में गडबड़ी को लेकर चुनाव आयोक में नई शिकायत दर्च कराने पर कहा कि कॉंग्रेस के लिए ये कोई नई बात नहीं है वो जहां भी चुनाव हारते हैं वहां वो EVM को चुनाव हुए थे और वहां JKNC कॉंग्रेस गडबंधन सरकार बना रहा है इसलिए उन्होंने वहां EVM को दोश नहीं दिया लेकिन हर्याना में वो इसलिए हार गए क्योंकि राजी के लोगों ने कॉंग्रेस को पूरी तरह से नकार दिया वो ये नहीं समझ पा रहे हैं कि चुनाव में उनकी हार का काड़ वो खुद हैं अब इसका EVM से कोई लेना देना नहीं है अगर उन्होंने EVM को लेकर चुनावायोग से शिकायत की है तो चुनावायोग इस पर फैसला करेगा जहाँ जहाँ कॉंग्रेस चुनाव हारती है वहाँ वहाँ वो EVM को दोश देती है और नएने कारण ढूंटी है कि EVM खराब है गम्मु काश्मीर में चुनाव हुए इन्ही EVM के दौरा क्योंकि वहाँ पर नेशनल कॉंफरेंस और कॉंग्रेस की सरकार बन रही है तो हरियाना में चुनाव हार गया क्योंकि हरियाना की जनता ने एक सिरे से कॉंग्रेस को नकार दिया तो अब उनको वहाँ पर दोश दिखाई देता है साफ तोर पर वो यह समझपाने में असफल है कि यह जो फेल हुए वो चुनाव में उनके अपने कारणों से है उसका EVM से क कोई दूर दूर तक लेने देना नहीं है और अगर उन्होंने EVM की शिकायत चुनावायोग ने की है तो चुनावायोग इसका निर्ड़ा करेगा लेकिन बार बार कॉंग्रेस या कोई भी दल जब चुनाव हारता है तो EVM को दोश देता है लेकिन जब वो चुनाव जीतते हैं तब EVM उनको सही दिखाई देती है यह साफ दिखाई देता है कि उनके चीजों को देखने के